छह महीने जेल में रहा हूँ और जेल में रहने के बाद में दोस्तों वहाँ पे मैंने यार आपको पता है वहाँ का माहौल कैसा होता है, तो वहाँ पे मैंने ये चीजें नोटिस की थी, वहाँ पे क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, वो सब चीजें। और उसके बाद में जैसे ही हम बाहर आए, उसके बाद में हमारे एक साथी था जो हमारे पास के गाँव का था, वहाँ उसके साथ में एक सिक्के या नोटों को लेकर काफी बड़ा फ्रॉड हुआ था।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है True Event चैनल पर। तो दोस्तों आप मेरे को तो जानते ही होंगे। तो दोस्तों ये हमारे पास बैठे रोहित भाई, इनको तो कौन नहीं जानता है। तो दोस्तों आज हम रोहित भाई से पूछेंगे कुछ ऐसे सवाल, जैसे कि मिंट का क्या पता चलता है, मिंट किस प्रकार देखा जाता है, जो एजुकेशन है वो कैसे लगते हैं, एजुकेशन की जानकारी कैसे मिलती है, और जो सिक्के हैं उनकी वैल्यू क्या होती है, और दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन शुल्क वाला जो जो भी लफड़ा है उसका क्या सिस्टम है, तो रोहित भाई से जानेंगे। तो रोहित भाई बताइए, आपको जो मिंट है वो कैसे पता चलता है?
जी सबसे पहले तो नमस्कार, मैं आपका भाई रोहित और True Event का होस्ट। आपको तो पता है दोस्तों, आज ये भाई हमसे बार-बार कहता था कि यार मेरे को वीडियो में ले लो, तो मैंने बोला यार जितने आपके सवाल है, जो भी आपके मन में सवाल है, हमारे साथ आप काम किए हो तो हमारे से जो भी आपके सवाल है हमें पूछिए, मैं लाइव वीडियो में बताने वाला हूं। तो बताइए भैया।
तो रोहित भाई जो है लोग का बहुत कमेंट आ रहे हैं आपके वीडियो के ऊपर, भैया मिंट का कैसे पता चलता है? तो जो है अलग अलग मिंट है, जैसे मुंबई मिंट, हैदराबाद मिंट, जो भी कोलकाता मिंट है, तो लोगों का ऐसे सवाल है कि मिंट का हम कैसे पता करें, मिंट की वजह से बहुत सारे।
बिल्कुल सबसे बड़ा सवाल पूछा है भाई ने, और मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, और मेरी जो यूट्यूब फैमिली है वो भी धन्यवाद करती है। यानी कि आप लोगों को रेयर कंडीशन के सिक्के, रेयर कंडीशन के जो भी नोट है उनमें मिंट का कैसे पता चलता है। तो फाइनली दोस्तों आप लोगों को ये तो पता है यार ये सिक्का रेयर है, लेकिन मिंट क्या है, तो बिल्कुल सुन लीजिएगा, मिंट बताता हूं दोस्तों। एक एक चीज नोटिस कर लेना। सिक्के चार प्रकार के बने थे, जिसमें एक सिक्का ऐसा है जिसके ऊपर कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो इसके बारे में बाद में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले लेते हैं हम मुंबई मिंट। मुंबई मिंट होता है दोस्तों, आपको एक डायमंड का चित्र दिखाई देगा, जैसे आप ये सोच रहे हो इस प्रकार से ये डायमंड का चित्र दिखाई देगा, यानी उसमें चार कोने दिखाई देंगे ऊपर नीचे, जो अपनी राजस्थानी भाषा में बोलते हैं तो जो शक्कर पारा होता है उस टाइप का, और हिंदी भाषा में तो फाइनली आप लोगों को पता है डायमंड का जो चित्र होता है वही मुंबई मिंट होता है।
जी जी।
दूसरा मिंट होता है नोएडा।
जी।
नोएडा मिंट की बात करें तो आपको यार आप बॉल पेन ले लो, बॉल पेन से एक टिक मार दो, यानी जो बिंदु होता है गोल अक्षर दिखा देता है, एक बिंदु उभरा हुआ, वो होते हैं सन के नीचे, जो सन लिखा होता है सिक्के के उसके नीचे वो बिंदु होता है, वो होता है नोएडा मिंट।
जी जी।
तीसरी बात आती है हैदराबाद मिंट। हैदराबाद मिंट यानी स्टार, स्टार, यानी कि आपको स्टार का चित्र दिखाई देगा।
तारा।
हाँ तारा वाला, ये भाई साहब जान गए तारा, आप लोग भी पहचान लेना यार। तारा जो होता है, जैसे कि मैंने बताया उन्नीस सौ तिरासी का वन रुपीज तारा वाला, तो वो फाइनली बहुत महँगा सिक्का है, तो वो होता है हैदराबाद मिंट। अब चौथा मिंट है कलकत्ता, तो जो मैंने शुरू में बताया था कुछ नहीं दिखाई देता, यानी सन के नीचे बिल्कुल एकदम प्लेन दिखाई देता है, वो होता है कलकत्ता मिंट। यानी कलकत्ता मिंट का कोई सा भी ऐसा पॉइंट या निशान नहीं है। जी तो बताइए,
तो देखिए रोहित भाई का कहना है जो सिक्के पर जो सन होती है उसके नीचे जो रोहित भाई ने जो छपी हुई सील मतलब कुछ भी बताया स्टार डायमंड पॉइंट वो उसकी जो।
पॉइंट होती है।
तो रोहित भाई मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जो सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल जो सिक्के नोट है वो अभी कौन से चर्चा में है?
जी बहुत बड़ा सवाल, ये भी इनका बहुत बड़ा सवाल है। तो आप लोगों को यार पता है कि मैंने बार बार अलग अलग वीडियोज में बताए, काफी सारे सिक्के हैं। उन्नीस सौ उनतालीस का गोर्गी किंग वाला है, उन्नीस सौ तिरासी का है, उन्नीस सौ बयासी का, उन्नीस सौ पचपन का है, यानी वो तो हर एक प्रकार के कौन से बताऊं आपको, काफी सारे सिक्के। इंडियन कॉइनेज की बात करते हैं तो सबसे महँगा सिक्का है उन्नीस सौ तिरासी का हैदराबाद मिंट का वन रुपीज छह ग्राम का सिक्का। ये सिक्का काफी महँगा है,
तो जो अभी माता वैष्णो देवी वाला सिक्का जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब इंडिया में सबसे ज़्यादा सिक्कों में सिक्कों में सबसे ज़्यादा जो सुर्खियों में जो सिक्का चल रहा है वो माता वैष्णो देवी वाला सिक्का है।
बहुत अच्छा कलेक्शन।
तो उसके बारे में आपको क्या कहना है?
जी माता वैष्णो देवी वाला जो एक हिंदू आराध्य मानने के कारण, उनके फोटो होने के कारण लोगों को बताया जाता है, लेकिन इसमें बताया क्या जाता है ये चीज लोग नोटिस नहीं करते।
जी।
जो फ्रॉडियल लोग हैं वही इस नो सिक्के के बारे में काफी चर्चाएँ फैला रखे, मार्केट का रूमर खराब कर रखा है।
जी।
बिल्कुल मार्केट की इतनी ऐसी तैसी कर रखी है।
बहुत ज़्यादा।
ट्रैक्टर वाले नोट, माता वैष्णो देवी वाले सिक्के, इनके कारण लोगों की इतनी मतलब फ्रॉडियल जो है, मेरे हिसाब से महीने के सिक्के नोट जितने बिकते नहीं उनसे हजार गुना ज्यादा लोगों के साथ फ्रॉड होता है। बिल्कुल माता वैष्णो देवी वाले ट्रैक्टर वाले नोटों के नाम पे होता है बड़ा फ्रॉड।
तो देखिए जो हमारे पास बहुत सारे लोग ऐसे हैं, कुछ लोग तो ऐसे हैं जिसने मेरे को खुद के पास जब हमने वो शुरू में यूट्यूब चैनल चालू किया था तब हमारे पास धमकियाँ आई थी कि ये सिक्के क्या कंपनियाँ नहीं होती इंडिया में कंपनियाँ होती है। तो जो कंपनी है वो इंडिया में जो हमारे पास जो सिक्कों कलेक्शन वाली जो कंपनियों की फ़ोटो भेजी थी वो किस प्रकार जो रियल थी क्या वो?
जी अगर आप लोगों के पास में भी दोस्तों मुझे पता है कि जो भी फ्रॉड बायर होते हैं, फ्रॉड बायर बोलते हैं, मतलब बॉयर होते हैं, वो लोग जब भी कांटेक्ट करते हैं सबसे पहले कहते हैं मैं ठीकना कंपनी से हूँ, मैं उस कॉइन्स कंपनी से हूँ। तो फाइनली मैंने आपको ये कहा था और चैलेंज करके कहता हूँ, इंडिया के अंदर कहीं पे भी कोई ऐसी सिक्कों की कंपनी नहीं है। ओनली फॉर आरबीआई होता है, उसके अलावा कोई कंपनी नहीं होती। कलेक्शन ओनली फॉर शौक होता है, ना कि इनका कोई कंपनी होता है। कंपनी में यार आपको भी पता है कंपनी क्या चीज होती है। कंपनी में लोग वर्कर काम करते हैं, सिक्कों का क्या काम करना।
ये एक शौक होता है आने वाली भावी पीढ़ियों के लिए। तो बिल्कुल ये चीज भी आपका बहुत बड़ा सवाल था। बिल्कुल एक भी ऐसी कोई कंपनी नहीं होती, पूरे वर्ल्ड में कोई कंपनी नहीं है।
तो रोहित भाई, मैं जब आया था आपके यूट्यूब चैनल पर, जब से काम करने लगा हूँ, तो मैंने एक सवाल जो आपको कभी नहीं पूछा था, वो सवाल चलो आज मैं आपको पूछ लेता हूँ। तो शुरू में आपका क्या लक्ष्य था, या मतलब यूट्यूब चैनल पर या फ्रॉडियल के खिलाफ लक्ष्य क्या था आपका?
जी। जी, ये सबसे बड़ा सवाल था और आप लोगों की भी दोस्तों डिमांड थी कि यार रोहित भाई आपने ये यूट्यूब कॉइन्स, हाँ कॉइन्स की दुनिया में क्यों आए?
जी, बहुत ज़्यादा डिमांड थी इसकी।
तो इसका एक बहुत बड़ा रीजन है। इसका अगर मैं बताता हूँ दोस्तों तो मैं चला गया था जेल, सबसे बड़ी बात है। मैं छह महीने जेल में रहा हूँ और जेल में रहने के बाद में दोस्तों वहाँ पे मैंने यार आपको पता है वहाँ का माहौल कैसा होता है, तो वहाँ पे मैंने ये चीजें नोटिस की थी, वहाँ पे क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, वो सब चीजें।
हाँ जी।
और उसके बाद में जैसे ही हम बाहर आए, उसके बाद में हमारे एक साथी था जो हमारे पास के गाँव का था, वहाँ उसके साथ में एक सिक्के या नोटों को लेकर काफी बड़ा फ्रॉड हुआ था। तो उसके कारण वहाँ पे ये चीजें मेरे को दिमाग में आई और आपको पता है फ्रॉड अलर्ट वाले भैया जो है वो चीजें आपको पहले बताते आए थे, उन्हीं को देख के हम ये इन चीजों में लगे थे। तो फ्रॉड अलर्ट वालों के जो भी है आपको पता है वो बताते थे, उन्हीं से रिलेटेड हमने ये चीजें कैंपेन स्टार्ट किया था और हमारा कैंपेन इन फ्रॉडिया लोगों के खिलाफ काफी सक्सेस भी रहा।
देखिए रोहित भाई, हमारे इतने प्रयासों के बाद भी जो लोग हैं वो सबसे पहले क्या करते हैं, रजिस्ट्रेशन शुल्क के नाम पर पैसे दे देते हैं। तो इनको प्रभावित करने के लिए आप क्या करोगे?
रजिस्ट्रेशन वालों को तो मैं बार बार कहता हूँ और मेरे को हँसी भी आती है कि यार आप पैसे देते हो। सबसे बड़ी बात है, मेरे इतने वीडियो बनाने के बाद भी हर एक वीडियो में यही बोला गया कि पैसे नहीं, पैसे नहीं देना, नहीं देना, फिर भी भग के यार पैसे दो, रजिस्ट्रेशन करवाओ। तो बिल्कुल रजिस्ट्रेशन वाला सब चीजें फ्रॉड है, कोई रजिस्ट्रेशन करके किसी का सिक्का नहीं बिकने वाला, बिकेगा एग्जीबिशन में बिकेगा या फिर कोई ऐसा बायर्स करने कॉन्टेक्ट करेगा, सीधा डायरेक्ट कॉन्टेक्ट है तो वहीं बिकेगा।
तो अब आपका क्या लक्ष्य है, आप कहाँ जाने वाले हो, कौन कौन से राज्य में जो आप है वो सिक्कों के लिए जाने वाले हो? वो लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि रोहित भाई आप कब आ रहे हो, कब आ रहे हो, वीडियो में बोला था फिर कब आ रहे हो?
जी बिल्कुल, लोगों को मैंने बोला था और बताया भी था, पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी, इधर के जितने भी राज्य हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल। लेकिन इस बार अभी तो हमारा एक छोटा सा प्रॉब्लम की वजह से हमने वो जो हमारा टारगेट था वो एक बार कैंसिल कर रखा है। लेकिन अभी के समय कॉइन्स एग्जीबिशंस होते हैं तो फाइनली यार आप लोग मुद्रा प्रदर्शनी में जा सकते हो। और आपको पता है हमारे नाम से पैसे काफी जगह मांगे जाते हैं, वो चीजें मत कर लेना दोस्तों। लेकिन जल्द आपसे मिलने आऊंगा दोस्तों, ये वादा फिर से रहा इस रोहित भाई का, इस वीडियो के माध्यम से जल्द आपसे मिलने आऊंगा और आपसे मुलाकात करूंगा और आप ही लोगों के घर पे आपका ये रोहित भाई चाय पी के आएगा।
तो देखिए काफ़ी सारे लोगों के ये भी सवाल थे, मेरा भी सवाल है कि आप जो एजुकेशन में जाते हो तो लोगों को कैसे पता चले कि एजुकेशन कब कैसे क्या लगना है?
जी एग्जीबिशन का मैं बार बार वीडियो डालता आया हूँ। एग्जीबिशन जैसे जैसे होता है उसके बारे में मेरे चैनल पे आपको ऑल डिटेल्स मिलती रहेगी। तो हमारे चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो प्लीज, क्या जाता गरीब थोड़ी हो जाओगे। एक डायलॉग चल रहा है इस समय इंस्टाग्राम पे कि भैया इतने दे दो यार गरीब थोड़ी हो जाओगे।
हाँ, बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है।
तो हमें तो मैं तो यही कहूंगा यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, गरीब ना होगे।
गरीब थोड़े हैं। तो रोहित भाई जो आपने ये गड्डी ले रखी है हाथ में, जरा हमारे दर्शकों को दिखाइए। तो ये जो गड्डी है मैं आपके पास देखता हूँ, ये गड्डी बहुत आपको बहुत मेरे को लगता है आपके बहुत निजी है ये गड्डी। ये गड्डी आपने कहाँ से ली थी, कितनी प्राइस है इसकी, क्या आप इसको सेल करोगे?
देखो इसको मैं सेल नहीं करूंगा बिल्कुल, मेरे पास और भी काफी कलेक्शन है, वो सेल नहीं करने वाला। तो ये गड्डी मेरे को एक मेरे साथी ने मतलब ये बोला है कि यार मैं काफी गरीब हूँ, मेरे को जाने का है कहीं जाने का, तो मैंने बोला यार तू हजार पाँच सौ ले जा। वो मतलब मेरे से मिलने आया था कहीं एग्जीबिशंस के अंदर, हाँ एग्जीबिशंस के अंदर आया था।
अर्जेंट में, अर्जेंट में।
तो वो बोला आप सर मेरे को ये चीजें मतलब मेरे ये आप ये पैसे ले लो, मेरे को कहीं जाना है, मेरे को घर जाने के लिए पैसे चाहिए, मेरे एक भी सिक्का नहीं बिका। वो आए थे माता वैष्णो देवी वाले सिक्के बेचने, तो मैंने वो ये कहा था यार पाँच सौ रुपये ले जा भाई, लेकिन वो बोला सर मैं आपसे ऐसे नहीं लेके जाऊंगा, मैं मेरा ये देके जाऊंगा। तो फाइनली इसके मैंने पंद्रह सौ रुपये दिए हैं, पूरे सौ नोटों के पंद्रह सौ रुपये मैंने दिए हैं। और ना मेरा बेचने का कोई मकसद नहीं है, मेरा उन भाई का जो है उनसे जो लगाव था वही चीजें वो मेरे से मिलने आए थे और मैं ये गड्डी उन्हीं को वापस करने वाला हूँ जल्द ही जैसे ही मिलेंगे।
तो रोहित भाई इन गड्डियों में से कोई ऐसा नोट है जो सबसे ज़्यादा मतलब अभी जो सुर्खियों में चल रहा है, कोई है इनमें से कोई नोट?
देखो इन गड्डियों में आपको पता है नॉर्मली नोट होते हैं, लेकिन सात सौ छियासी वाले स्टार वाले ऐसे नोट अगर हो या मिसप्रिंट नोट हो तो वो चलते हैं यार, काफी महंगे होते हैं। लेकिन इस मेरे पास में जो गड्डी है इसमें सिर्फ सात सौ छियासी का नोट है, ना स्टार वाला है, ना ही कोई ऐसा जो नोट है जिसके ऊपर मिसप्रिंट हो, वो बिल्कुल नहीं है।
तो देखिए दोस्तों अभी हमने जो रोहित भाई से जो आपके सवाल थे, लगभग जो अभी और सवाल है हमारे कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हो। ऐसा नहीं है कि हम कुछ भी बताने वाले नहीं है, हम जो पूरी बात है आपको खुलकर बताइए। जो रोहित भाई जेल गए थे वो भी आपको खुलकर बताइए। तो ऐसे नहीं होता है, ऐसे हम डरते नहीं है किसी से कि जेल गए हैं वो बात बता देंगे हमारी बदनामी हो जाएगी, ऐसे नहीं है। हम बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने के बाद में इस जगह पर पहुँचे हैं। मेरे को पता है मैं रोहित भाई के हर वक्त पास रहता हूँ, कितनी मेहनत करते हैं।
जी बिल्कुल ही दोस्तों, आप लोगों को आपके रोहित भाई ने बताया था कि फ्रॉडियल लोगों को जब तक जेल की हवा नहीं खिला दूंगा ना, क्योंकि हम खा के आए हैं यार बिना किसी जुर्म में, तो उन तब तक मैं सांस नहीं लूंगा। और मैं काफी ज्यादा हद तक कर चुका हूं और जल्द करने वाला हूं, तैयार रहना फ्रॉड करने वाले लोगों, आप लोगों को जल्द मिलेंगे भैया खुशखबरी के साथ। तो दोस्तों और भी आपके जो भी सवाल है प्लीज या तो हमारे चैनल पे आप हैशटैग trueevent लिख के जो भी क्वेश्चंस है वो बताइए, क्वेश्चंस के जवाब आपको मिलेंगे, या हैशटैग रोहित लिख के आप मेरे को अपने जो भी सवाल है वो बताइए, अगले वीडियो में आपके ही क्वेश्चंस के उत्तर देने वाला हूं। जो भी क्वेश्चंस है सब क्वेश्चंस डालना होगा। तो धन्यवाद दोस्तों, आप लोगों का राम राम।
जी राम।
धन्यवाद दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, जो व्हाट्सएप पर हमारे जो मैसेज आया था वो मतलब बहुत ज़्यादा दिन में लगभग हज़ार से प्लस मैसेज थे, तो हम किसी का मैसेज नहीं देख पाए, तो उसके लिए मैं हाथ जोड़कर आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।